हेलो हेलो दोस्तों मैं हूँ आजय सर्मा और आप देख रहे हैं अपना गुरु चैनल में आपका स्वागत करता हूं दोस्तों आज मैं बताऊंगा आपको सोनी एंड hrmc-200 वीडियो कैमरा है इससे हम लोग वीडियो data जो रिकोड़ रता है उसे हम अपना pc या laptop में कैसे приika करते हैं दोग तो ये कहना बहुत असान है कि कोपी करना बहुत असान है लेकिन जिन भाई लोग ने ने कैमरा लिये हैं परिसान हो जाते हैं हमारे जैसा जो मैं जनकार हूँ काफी मुझे लगता है कि इस कैमरे के बारे मैं जानता हूँ फिर भी मुझे एक टेम में ऐसी situation आई थे कि मैं परिशान हो गया था एक्चुली इस वीडियो से जब आगर recording करते हैं तो हमारा जो वीडियो clip recording जो है save होने का दो जगा पे chances होती है एक आपका internal memory card दूसरा memory card में तो आप अगर memory card में यहाँ पे अगर memory card डालका video recording करते हैं तो आपको कोई बात नहीं आप memory card card data में डालकर करके आप copy कर सकते हैं कहीं भी no issue but problem यहाँ पर आती है कि जब हमारा video जो clip है इस camera के internal memory card में recording हो जाती है तो मुझे परिशानी आ जाते कि इस internal memory card से कैसे video copy करें तो इसी परिशानी को दूर करने के लिए आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे इस वीडियो के internal memory card से video कैसे कोफी करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों कोफी करने के लिए आपके पास एक जरूरी चीज आपके पास ये वाली cable जरूर होना चाहिए आपके पास एक जरूर होना चाहिए आप देख सकते हैं इधर से जो आपका mobile में जो charger लगता है ठीक है वो ऐसे वाला है चोड़ा वाला और ये वाला दोस्तों यही इसी में लोग सब उलज जाते हैं कि इसका size कितना है पता नहीं लेकिन इस size को आप देख करके आकड़ा लगा सकते हैं नहीं तो आपका camera में भी ये छोटा वाला size दिया हुआ है तो आप वैसा आप कहीं अगर जाते हैं तो आपके खरी सकते हैं नहीं तो आप फिलिप card हो गे रहा एमो जोन से मंगा सकते हैं बिल्कुल आपके घर तक पहुच जाएगा इससके बल और ज्यादा price भी नहीं होगा minimum मुझे लगता है 200 के आसपास के अंदर आपको मिल जाएगा ये मैं purchase नहीं किया हो दोस्तों ये मुझे free में मिला है आपको बता देता हूँ detail में कि मुझे कहां से मिला है actually मैं 2017 में ये handicap camera Panasonic का handicap camera purchase किया था इसी का वो charger वाला cable है दोस्तों तो मैं उस cable को यब use करता हूँ इस video camera से internal memory card से कैसे data copy करते हैं इसी से copy करता हूँ दोस्तों तो copy करने के लिए लिए बात ही ख़लने के बाद यहां पर दो USB boot cable है लगाने के जगह तो उपर में नहीं लगाएंगे नीचे वाले parts में लगा देंगे तो इसको अराम से लगा देता हूँ ठीक है दोस्तों लगा दिया हूँ अब आप देख सकते हैं हमारा यहां पर memory card नहीं है ठीक है और हमारा data भी इसमें है तो चलिए तो अब इसे हम copy कैसे करेंगे उसके बाद एक उधर लगा दिया दोस्तों दूसरा यह जो है हम अपना computer में लगा दे रहा हूँ ठीक है computer में लगा दिया अब camera को on करते हैं camera on करते ही दोस्तों camera on करने से पहले एक बार अपना camera को यह जरूर देख लेंगे कि हमारा camera कितना charge है अगर आप data copy करने वाले हो internal memory card का computer में तो सबसे पहले आपका camera charge होना चाहिए camera का जो battery है वो charge होना चाहिए क्योंकि दोस्तों अगर आप data copy करेंगे तब तक आपका camera जो है on होना चाहिए ठीक है तो इस चीज़ को आप जुरूर ध्यान में रखते हुए data को copy करेंगे नहीं तो ऐसा हो सकता है कि आपका आधा धूरा data copy हो और आधा ना हो तो ऐसे में chances जाता है video अगरा करने का तो आप एक बार camera को charge कर लें उसके बाद ही data copy करें सो अब मैंने लगा दिया है इस भी के वाद चालू कर दिया हूं और हमारा भी 77% जो है बैट्रिक चार्ज है तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि data को कैसे copy करते हैं और कौन सी file दिखाता है folder कौन सी दिखाता है तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे 10 PC आपका हो सकता है मैं PC लिखाओ उसमें जाएंगे जैसे उसमें जाएंगे दोख्तो तो यहां पे जितने भी हैं drive उसमें आप एक चीज़ देखेंगे USB लिखा होगा देखे USB F और USB I तो यह दिख रहा है कि साब सुतरक की खाली है पू male 1 बयान कि आए यש के अगया एक दल किकरेंगे एक डबल किली करेंगे और तीसरा नंभर में आएंगे conclusion में किलbor करेंगे और पर जितना भी डैटा है इससी में या अब इस डेटा को यह ब्ले साइब हें एक पर लाटा है देखिए मैंने प्ले कर दिया तो देखिए यह हमारे वेडिंग का जो मैंने वेडिंग इसी केमरे से सूट किया हूं और इंटरनल में है अभी इसमें ठीक है तो यह हो गया एक क्लिप इसी तरह धेर सारी क्लिप है जाएं धिठर क्लिक्स रहते हैं टोटर यहां पर हम लोग तो कोफी करने के लिए सबसे सिंपल सी अपना जयाशा और क्यफ वाच आपका यह में कीवर्ड दिया रहता है ओसमें हम लोग सब पहले control control के दबाई रखेंगे उसके बाद control के दबाई रखेंगे और ये दबा दिजे जैसे ही control को दबाई रखे ये दबाएंगे तो हमारा जितना भी data है सब select हो गया है देख सकते हैं सब select हो गया है total select हो गया है तो यहां पर हम लोग right button पट्टन किलिक करेंगे कहीं भी के सेलेकए अन्दर में एरिया में तो यहां पर कौपी मूंद आ जाता है सबसे निचे वाले ऑप्चन से तिस नमबर में कोपी स्टी वो पी वाई कोपी करेंगे सारा डेटा जो है कोपी हो जागा तो मैं एक ठोट डीटा आपको कोपी कर कर के दिखाता हूं गजो की भी दिखाता ह дух 95 और ढली डाटा है इसको मैं कोपी कर दिया right button clicker करके को copy किया ठीक है copy करने के बाद दोस्तों हम लोग कुछ नहीं करेंगे इसको cut कर से डारेक के बाद इस PC में जाने के बाद आपको दिखाता हूं यहाँ पे आपको कहाँ पे copy करना है वो फूल्डर आप कुछ चुन लेजिए गा फॉल्डर तो मैं अभी M.OLEM करना ठीक है M.OLEM तो यहाँ पर M.OLEM देखेंगे कि कुछ है क्या M.OLEM नहीं करेंगे क्योंकि मेरा कुछ है उसमें डाटा H.OLEM जाता हूं और यहाँ पर Direct Right बेटन किली करके यहाँ पर कहीं भी Paste करता हूं देखिए यहाँ पर पेस्ट करता हूं, PST, पेस्ट हो गया, अब हमारा डाटा यही है दोस्तों, जिसे मैं कोफी किया था, तो इसे पले करके भी आपको दिखा देते हैं, तो देखें, यह था हमारा डेटा, जो कि इसमें रिकॉर्डिंग है, तो आपने देख लिया कि किस तरह से डेटा को कोफी के पास भी शेयर किजिए, और भी कुछ परिशानी है, तो हमें कमेंट किजिए, मैं उसके बारे में भी वीडियो बनाऊंगा, साइध आपको समझाओंगा भी, तो थैंक यू, वाच दिस वीडियो, बाई!